यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ कही होती तो जवाब देता वही शेपाली आदब पर भी आजम खान ने निशाना साधते हुए कहा कि ये बात मुनासिब नहीं कि किसी जमात में दस बीस बरस रहा जाए उससे मुखलतफ हैसियत हासिल की जाए और फिर उसे छोड़ दिया जाए अगर आप किसी बात से इतफाक नहीं रखते तो आप खामोश रहिए मैं भी बहुत ही जमाने से खामोश रहा और बाद में वही हुआ जो सही था छोड़ देना बगावत कर देना ये शायद बहुत बहुत बहुतर काम नहीं है वहीं जब पत्रकारों नहीं आजम खान से ये सवाल किया कि आपकी पी-एम बनने की ख्वाहिश थी तो आजम खान ने इस पर कहा कि हाँ आज भी है कर दो कर दो कर दो कर दो